नमस्कार मैं हूं नीश्वार आप देखें एंजीपी हरियाना दोस्तों राजस्तान स्थित सरीष्का की जंगल से निकल कर काफी दिनों से रिवाडी जिले के गाउं जहां वह के जंगल में चुपा बैठा टाइगर अब ग्रामिनों के लिए दैशत का परियाए बन गया है पानी नाक तक आने के बाद ग्रामिनों में सरकारी सिस्टम के प्रती गुस्सा भी बढ़ता जा रहा है ये टाइकर ग्रामिनों में इस बात को लेकर गहरी नाराज की है कि इतना अधिक समय बिताने के बाद भी आखिर टाइकर को सरिस्का क्यों नहीं बेजा जा सका रेवाडी और हर्यान से सटे राजस्थान के कुछ गाउं को मिला कर कुल 11 गाउं की लोगों ने आज विरोध परकट करते हुए चार नवंबर को रेवाडी के जिलापरशासन को ग्यापनचो पा है गिरामिनों का डर उनके ही सब्दों में सुनिए हमें ये कहना है जी हमें संगराम सिंग जो सीशी है राष्टान सरकार से मंत्रिया प्रियावण मंत्र संजे सर्मा उनसे बात हो लिए उन्होंने अभी आस्वासन दिया है आस्वासन देने के बाद में हर बार विफल रहे कोई कारवाई नहीं की अब ये जो टाइगर है ये घरों में जाने लग गया है हमारे घर से मातर 20 फुट की दूरी से पसों से वापीस आ गया आज ये तीन दिन पहले उसी घर में खेत में जा चुकिया और डेली बाहर निक है तो उसमें हम अपने बहे के लिए करंट छोड़ते हैं करंट छोड़ेंगे शेर मरेगा मरेगा तो उसके जुमार परशासन होगा हम नहीं होगी बाद हो जोर खिजूरी में तो किसी जो पूछलो चलके आप बच्चे बच्चन देख लिया बगाना में देख लिया हम आपको यह बता दें कि साड़े तीन वर्स की उमर का यह युवा टाइगर सत्रे अगस को जाववा के बीहर में पहुचा था जाववा का यह जंगल केवल आट सो एकड के आसपास है इसमें भी कुछ स्थानों पर निर्मान हो चुका है टाइगर के लिए यह जगह काफी कम है इन प्रस्तित्यों में सरिस्का के जंगल में टैरिट्री बनाने की होड में दूसरे टाइगर से मात खा कर निकला यह युवा टाइगर अपने लिए नई टैरिट्री की तलाश में है वन विभाग पहले ही यह कह रहा था कि यह टाइगर कुछ दिनों के लिए यह रु समय खेतों में बाजरा खड़ा हुआ है खेत खाली होंगे तब समाधान हो जाएगा लेकिन अब ग्रामिन इसले डरे हुए कि कुछ दिनों से यह टाइगर सर्सों के खेतों में चुपना शुरू कर देगा क्यूंकि सर्सों बड़ी हो जाएगी हम यह भी बता दें कि कि ब्रवादी के उन मंडल अधिकारी दिपक पाटिल से बाद की दिपक पाटिल का कहना है कि ग्रामिनों को सावधाना बंविभाग त्यले की नहीं चाहिए लेकिन ग्रामिनों supposed सुरियोध्य चे पूर और श्याम को स्यॉरूद्य के बाद जंगल से लगे खेतों की और अकेले नहीं जाना चाहिए, टाइगर नजर आने पर बर्ण विभाग को सुचना देनी चाहिए, टाइगर के बारे में आज इतना ही, फिन मिलेंगे किसी नई अपडेट के साथ, आज के लिवस इतना ही, नमस्कार.